ACG APNA CAREER GURU. Subscribe our channel and press the bell icon for latest videos.
Hello guys and welcome to our channel ACG APNA CAREER GURU। मैं दिशा अवस्थी आज फिर आपके लिए करंट के कुछ टॉपिक्स लेकर आई हूँ। डेट हमारी रहेगी 12 और 13 जनवरी 2020। तो आज 12 और 13 के जितने भी न्यूज़ हुई, जितने भी Current Affairs के क्वेश्चंस हैं वो हम डिस्कस करते हैं जो एग्जाम में आपके आ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। कोलकाता पोर्ट, कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर क्या बंदरगाह किया गया? क्या नाम रख दिया है अब नया कोलकाता पोर्ट का? ऑप्शंस रहेंगे श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह, भी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बंदरगाह, वल्लभ भाई पटेल बंदरगाह या फिर अटल बिहारी वाजपेयी बंदरगाह। तो आंसर हमारा रहेगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी। श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह जो है वो नया नाम रख दिया है। किसका रख दिया है? कोलकाता पोर्ट का। इसकी न्यूज़ देख लेते हैं। कोलकाता पोर्ट, कोलकाता पोर्ट के 150वें वर्ष के उत्सव के अवसर पर कोलकाता बंदरगाह का जो नाम है वो बदलकर क्या कर दिया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कर दिया गया है। इस कार्यक्रम में जो है मुख्यमंत्री जो है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो भी उपस्थित रहे थे और उन्होंने कोलकाता बंदरगाह ट्रस्ट के 150 वर्षों को राष्ट्र के लिए चिन्हित करने के लिए एक स्मारक टिकट जो है, टिकट स्टैंप जो है वो भी समर्पित किया। किसके लिए किया है? 150 वर्षों को समर्पित किया है, चिन्हित करने के लिए ये स्टैंप जो है वो उन्होंने समर्पित किया है। आ, ममता बनर्जी जो है हमारी सीएम है कोलकाता की, ठीक है, ममता बनर्जी हमारी सीएम हो गई और गवर्नर है हमारे जगदीप धनखड़, हमारे गवर्नर किसके हैं? कोलकाता के। कोलकाता के सीएम हाँ ममता बनर्जी हैं और गवर्नर जो है हमारे जगदीप धनखड़ हैं। नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। केंद्रीय इस्पात मंत्री, इस्पात का क्या मतलब होता है? इस्पात मतलब स्टील। केंद्रीय स्टील मंत्री, मिनिस्टर ऑफ स्टील, केंद्रीय स्टील मंत्री ने कोलकाता में क्या शुभारंभ, किस चीज का शुभारंभ किया, इनॉग्रेशन किया, कौन से मिशन का? Purvodaya mission, make in India phase two mission, made in India phase two mission या फिर गरुड़ मिशन। तो जो मिशन जिसका शुभारंभ किया, जिसका इनॉग्रेशन किया उन्होंने, वो है पूर्वोदय मिशन। पूर्वोदय मिशन जो है उसका इनॉग्रेशन हुआ है, कहाँ पर हुआ है? कोलकाता के अंदर हुआ है। ये भी सेकेंड न्यूज़ भी कोलकाता के बारे में है। तो पूर्वोदय मिशन के बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं। केंद्रीय इस्पात मंत्री, इस्पात मंत्री यानी स्टील के जो मिनिस्टर है हमारे, जिनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान जी, धर्मेंद्र प्रधान जो है वो हमारे स्पीत, इस्पात के मंत्री यानी कि स्टील मिनिस्टर ऑफ इंडिया हमारे धर्मेंद्र प्रधान है, स्टील मिनिस्टर। स्टील मिनिस्टर हमारे कौन है? धर्मेंद्र प्रधान इंडिया के स्टील मिनिस्टर है। उन्होंने क्या किया है? पश्चिम बंगाल में integrated steel hub, integrated steel hub के माध्यम से पूर्वी भारत के विकास के लिए मिशन पूर्वोदय का जो है उन्होंने क्या कर दिया, शुभारंभ किया है। इस मिशन के तहत इसका उद्देश्य क्या है? सरकार का उद्देश्य लॉजिस्टिक्स और यूटिलिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को बदलने का है, जो पूर्वी भारत में सामाजिक आर्थिक परिदृश्य को बदल देगा। इस मिशन में पूरी वैल्यू चेन में रोजगार के अवसरों के साथ इस्पात उद्योग यानी कि स्टील उद्योग की वृद्धि भी शामिल है। स्टील उद्योग को ग्रोथ करने के लिए और एम्प्लॉयमेंट है उसको जनरेट करने के लिए पूर्वी यानी कि नॉर्थ के अंदर एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करने के लिए ये जो इनिशिएटिव है वो लिया गया है किसके द्वारा? स्टील मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। स्मृति ईरानी जो है, स्मृति ईरानी ने डैश यानी कहाँ पर महिलाओं के लिए तीन कल्याणकारी जो योजनाएं हैं वो शुरू की हैं। कहाँ पर स्मृति ईरानी ने ये योजनाएं शुरू की हैं? ऑप्शन आपके अहमदाबाद, चेन्नई, गोवा या फिर मुंबई। तो ये जो योजनाएं हैं वो गोवा के अंदर उन्होंने इनिशिएट की है। इसके बारे में देख लेते हैं न्यूज़ क्या थी। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री, केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री जो है हमारी स्मृति ईरानी, केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री minister of women and child development Smriti Irani. और ये कहाँ की है? मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल भी हैं, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल भी इनके अंडर है, यानी कि ये मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल इंडिया जो है वो भी स्मृति ईरानी ही है। ने गोवा में महिलाओं के लिए तीन कल्याणकारी जो योजनाएं हैं वो शुरू की हैं। ये योजनाएं हैं Yashaswini scheme for women entrepreneurship, entrepreneurship यानी कि बिजनेस जो है खोलने के लिए, एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए उनको, स्वास्थ्य सहायक उनकी हेल्थ से रिलेटेड प्रोजेक्ट, और breast cancer screening initiative handheld device जिसमें कैंसर का पता लगाने की सुविधा है, ये भी उनके लिए उन्होंने क्या किया है, इनोवेट, इनॉग्रेट किया है उनके लिए, जहाँ पर ब्रेस्ट कैंसर जो है उसकी स्क्रीनिंग के लिए ऐसी जो इक्विपमेंट्स हैं वो लगाए गए हैं। और Yashaswini scheme for women entrepreneurship उनके बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, स्वास्थ्य सहायक उनकी हेल्थ से रिलेटेड ये जो है उन्होंने इनिशिएट किया है। कहाँ पर किया है? गोवा के अंदर ये ऑर्गेनाइज हुआ था।
भारत की पहली साइबर निरोधक, साइबर अपराध निरोधक इकाई, यानी साइबर जो ऑनलाइन जो क्राइम बढ़ रहे हैं उनको रोकने के लिए आश्वस्त नाम का एक इकाई जो है उसका शुभारंभ कहाँ पर किया गया है? मुंबई में किया गया है, चेन्नई में किया गया है, अहमदाबाद में किया गया है या फिर गांधीनगर में किया गया है? कहाँ पर ये जो है स्कीम भारत की पहली साइबर अपराध निरोधक जो स्कीम है उसका इनॉग्रेशन किया गया है? केंद्रीय गृह मंत्री जो अमित शाह हैं हमारे, उन्होंने गुजरात के गांधीनगर के अंदर जो ये स्कीम है उसको भारत की पहली साइबर अपराध निरोधक इकाई आश्वस्त को है उन्होंने इनॉग्रेट किया है, शुभारंभ किया है। आश्वस्त के साथ उन्होंने दो अन्य परियोजनाएं भी हैं जो कि शुरू की है, जिसका नाम है विश्वास और नेटरंग। नेटरंग और विश्वास जो है, नेत्रंग और विश्वास, उनको भी उन्होंने जो है इनॉग्रेट किया है वहां पर। तो इसके बारे में देख लेते हैं। सीएम जो है गुजरात के वो विजय रूपानी है। विजय रूपानी क्या है वहां के सीएम है, कहाँ के? गुजरात के। और आचार्य देवव्रत वहां के गवर्नर हैं। 2019 में इनको डिपार्टमेंट दिया गया है। आचार्य देवव्रत वहां के गवर्नर बनाए गए हैं नए रिसेंटली। तो ये थी न्यूज़, इसके आगे चलते हैं। The pulse conclave 2020, the pulse conclave, pulse यानी दालें, पल्स मतलब दाल। पल्स कॉन्क्लेव 2020 का आयोजन भारत में कहाँ पर होगा? कहाँ पर ये जो कॉन्क्लेव है वो ऑर्गेनाइज होने वाला है? खंडाला, लोनावला, चेन्नई या फिर गोवा? लोनावला, लोनावला कहाँ है? मुंबई। वहां पर ये लोनावला के अंदर ये ऑर्गेनाइज होने वाला है। इसके बारे में देखते हैं। देश के दालों के व्यापार और उद्योग के लिए नोडल निकाय India pulses and grain association IPGA ने क्या घोषणा की है कि द पल्स कॉन्क्लेव 2020 का पांचवा संस्करण, पांचवी बार हो रहा है, 12 से 14 फरवरी को कहां पर होने वाला है? लोनावला के अंदर, लोनावला महाराष्ट्र के अंदर ये होने वाला है ऑर्गेनाइज। तो इसके जो चेयरपर्सन है, चेयरपर्सन का नाम है जवाहर चंद। इसके चेयरपर्सन जो है वो है जवाहर चंद, ठीक है। और महाराष्ट्र के अंदर होने वाला है तो महाराष्ट्र का देख लेते हैं कि उद्धव ठाकरे हमारे सीएम है उद्धव ठाकरे, हमारे सीएम हो गए। और जो गवर्नर है वहाँ के वो है भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी वहाँ के गवर्नर है। Bhagat Singh Koshyari CM of governor of Maharashtra और सीएम हमारे उद्धव ठाकरे, ठीक है। बांग्लादेश के किस शहर में 18वां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किया जाने वाला है? बांग्ला-, बांग्लादेश के कौन से शहर के अंदर ये जो है ऑर्गेनाइज होने वाला है फिल्म फेस्टिवल? ढाका, कोमिला, खुलना या फिर चित्तागोंग। तो ये ढाका के अंदर ये जो है फेस्टिवल ये ऑर्गेनाइज होने वाला है फिल्म फेस्टिवल। बांग्लादेश के ढाका में 18वां ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जो है वो शुरू हुआ है। त्योहार का जो विषय है वो क्या है? Better film, better audience and better society जो है उनका मोटो है, उद्देश्य है, विषय है, टॉपिक है इस किसका ऑर्गेनाइजेशन का, इस फेस्टिवल का। तो इसके बारे में देख लेते हैं कि, अ, प्रेसिडेंट जो हैं हमारे कहाँ के, बांग्लादेश के, उनका नाम है अब्दुल हामिद। अब्दुल हामिद जो है वो वहाँ के प्रेसिडेंट है, कहाँ के, बांग्लादेश के। और पीएम है जो है हमारी शेख हसीना। शेख हसीना हमारी पीएम है बांग्लादेश की। और बांग्लादेश की करेंसी टका है, ये मैं दो तीन बार पहले भी बता चुकी हूँ। प्रेसिडेंट अब्दुल हामिद, पीएम शेख हसीना और करेंसी टका। अब ओमान, ओमान के जो नए सुल्तान हैं वो किसे बनाया गया है? ओमान एक कंट्री है, उनके नए सुल्तान जो है वो किन्हें बनाया गया है? काबूस बिन सैद, सैयद बिन तैमूर, सैयद हैतम बिन तारिक अल सैद, हातिम बिन तारिक। तो सैयद सबसे बड़ा जो नाम है सैयद हैतिम बिन तारिक अल सैद जो है वो वहाँ के नए क्या बने हैं, सुल्तान बने हैं। सुल्तान ओमान के जो हैं, ओमान की जो कैपिटल है वो क्या है, मस्कट। ओमान की कैपिटल जो है वो हमारी मस्कट है। और जो करेंसी है वो है ओमानी रियाल।
ओमानी रियाल जो है ओमान की करेंसी है। सो, आगे चलते हैं, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। सैयद हैथम बिन तारिक अल सैद ने ओमान के सुल्तान के रूप में क्या है, पदभार जो है संभाल लिया है। वह सुल्तान कबूस बिन सैद का स्थान लेंगे जिनकी अभी हाल ही में मृत्यु हो गई थी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। किसका? सुल्तान कबूस बिन सैद। इससे पहले फॉर्मर जो हमारे सुल्तान थे ओमान के, वो कौन थे? कबूस बिन सैद, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, तो उनकी जगह सैयद हैथम बिन तारिक अल सैद वहाँ के सुल्तान बन गए हैं ओमान के। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है? 12 जनवरी, 14 जनवरी, 15 जनवरी या फिर 1 फरवरी। ये हटा देते हैं हम क्योंकि ये हर साल मनाया जाता है। तो 12 जनवरी जो है, 12 जनवरी को ये सेलिब्रेट किया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस। राष्ट्रीय युवा दिवस प्रत्येक वर्ष 12 जनवरी को मनाया जाता है। यह वह दिन है जब भारत के महानतम समाज सुधारकों, विचारकों और दार्शनिकों में से एक कौन थे? स्वामी विवेकानंद, उनका जन्म हुआ था। उनके बर्थडे पे ये सेलिब्रेट किया जाता है। भारत सरकार ने 1984 में घोषित किया था कि स्वामी जी के जन्मदिन को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाएगा। 1984 के अंदर फर्स्ट टाइम ये अनाउंस हुआ था कि स्वामी विवेकानंद की बर्थ एनिवर्सरी को हम लोग सेलिब्रेट करेंगे नेशनल यूथ डे के रूप में। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में जो है ये ऑर्गेनाइज होने वाला है ट्वेंटी थ्रीवां तेईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव एन वाई एफ 2020 जो है वो शुरू होने वाला है, शुरू हो गया है। यह 12 से 16 जनवरी यानी संडे को ये शुरू हुआ था, 12 से 16 जनवरी तक मनाया जाएगा ये। यह त्यौहार जो है स्वामी विवेकानंद की जयंती पर मनाया जाता है। एन वाई एफ 2020 का आयोजन उत्तर प्रदेश के युवा मामले और खेल मंत्रालय और राज्य सरकार द्वारा जो है किया जाने वाला है। तेईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2020 का विषय जो है फिट यूथ फिट इंडिया है, यानी कि हेल्थ से रिलेटेड इस बार इनका टॉपिक रहा है, इनका जो विषय है वो हेल्थ से रिलेटेड है कि हेल्थ पे जो यूथ है अपने ध्यान दे, स्पोर्ट्स पे गेम खेले, उसके ऊपर इन्होंने फोकस किया है। और सीएम जो है हमारे आदि योगी योगी आदित्यनाथ हैं, यूपी के सीएम। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी सारी न्यूज़, लास्ट न्यूज़ ये थी। सो आई होप कि ये न्यूज़ आपको यूज़फुल लगी हो, आपके काम आए आगे, इसके ऊपर क्वेश्चंस बने। और हम चाहते हैं कि आप हमारी वीडियोस देख के ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करें और आपको ये यूज़फुल रहे काफ़ी। Thanks for watching the video, और आगे भी वीडियोस आती रहेंगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। Thank you.